नमस्कार, मैं हूं Abhay Kumar. आप देख रहे हैं अपना खास कार्यक्रम बिहार समाचार। बिहार समाचार में खबरें बिहार की, बातें बिहार की, देश दुनिया की तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी है। बिहार समाचार में हम खबर लेते हैं सत्ता के गलियारों से, पंचायत के गलियों से और गांव के चौपालों से, जिससे आप रहते हैं अपडेट। तो बिहार समाचार में आज बात करेंगे लालू तेजस्वी पर आने वाला है मुसीबत, और वही बात करेंगे शिक्षा विभाग में लिया गया है बड़ा निर्णय, जीविका दीदियों ने कहा किया घेराव, और खास करके हमारे ग्राम पंचायतों में क्या होने वाला है बदलाव। तो हम नजर डालते हैं लैंड फॉर जॉब केस में लालू के तेजस्वी के बाद तेज प्रताप भी फंस चुके हैं। सात अक्टूबर को सभी को कोर्ट में पेश होना होगा। रेलवे कर्मचारी की मां को भी बुलाया गया है। राउज एवेन्यू कोर्ट में जमीन के बदले नौकरी के मामले में अब तेज प्रताप भी एक्यूज बन गए हैं। और वहीं सिपाही पेपर लीक मामले में बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। सिपाही पेपर लीक घाटे की भरपाई के लिए बीपीएससी का पर्चा लीक किया गया है। उसके बाद फिर नीट का पर्चा लीक किया गया है। रंजीत डॉन से संजीव मुखिया ने सीखा था पेपर लीक करवाना, यानी कि जो मास्टरमाइंड है पेपर लीक का संजीव मुखिया, वह रंजीत डॉन का शिष्य है, यानी कि चेला है। और वही अगर हम बात करें तो बीपीएससी में जो फाइनल रिजल्ट जारी किया गया है, बीपीएससी ने तीन सवालों के जवाब गलत दिए हैं। टीआरई थ्री के आंसर आंसर की को लेकर विवाद, छात्र नेता ने कहा है कि धांधली हो रहा है। वहीं सरकारी नौकरी की बात करें तो रेलवे में अप्रेंटिस के एक हजार छः सौ उनासी पदों पर निकाली गई है भर्ती। दसवीं पास को मौका, महिलाओं के लिए निःशुल्क आवेदन की व्यवस्था किया गया है। और इधर हम बात करें कि बिहार में शिक्षा विभाग के एक निर्णय से टूटा नियोजित शिक्षकों का मनोबल, और हाल ही में बिहार शिक्षा विभाग ने एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है जिसमें नियोजित शिक्षकों को मनोबल पर प्रभाव पड़ा है। इस निर्णय के अंतर्गत बिहार लोक सेवा आयोग बीपीएससी द्वारा बहाल शिक्षकों को विशेष वरीयता दी गई है। इस कदम का उद्देश्य शिक्षकों के नियुक्ति और काम करने के तरीकों में सुधार लाना बताया जा रहा है। स्पष्ट किया गया है कि यह निर्णय शिक्षा के क्षेत्र के कई गंभीर मुद्दों का समाधान होगा। वहीं कई जिलों में, औरंगाबाद सहित कई जिलों में यह सूचना निकलकर सामने आ रही है कि प्रभार जो है, जहां नियोजित शिक्षक, शिक्षक हैं पहले से, वहां बीपीएससी शिक्षक को प्रभार दिया जाएगा। हालांकि यह मामला आसान नहीं है। नियोजित शिक्षक अरवल जिले में के नियोजित शिक्षक हाई कोर्ट में केस कर दिया है। तो इस वरीयता क्रम को लेकर नियोजित शिक्षकों और बीपीएससी शिक्षकों में टकराव होना अवश्यंभावी है। और शिक्षा विभाग के एसीएस एस सिद्धार्थ की बड़ी पहल, तेरह तरह के काम के लिए स्कूलों को राशि दिया गया है। डीएम करेंगे निगरानी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ लगातार विद्यालयों का निरीक्षण कर रहे हैं। इस दौरान कई तरह की शिकायतें मिल रही हैं। उन समस्याओं को दूर करने के लिए शिक्षा विभाग ने राशि की व्यवस्था की है। उस राशि से सरकारी विद्यालयों के में तेरह तरह के समस्याओं को दूर करने के निर्देश दिए गए हैं। शिक्षा विभाग के एसीएस ने सभी जिला, जिलों के डीएम से कहा कि स्कूलों में होने वाली मरम्मती कार्य की प्रगति की आप समीक्षा करें, यानी कि जांच करें। और वहीं बीपीएससी टीआरई थ्री रिजल्ट कब आएगा, शिक्षक भर्ती रिजल्ट को लेकर बड़ा सवाल उठाया जा रहा है। लेकिन अब शिक्षा विभाग के सूत्रों के हवाले से खबर की इस बात को पुष्टि करे और बीपीएससी के सूत्रों से यह खबर निकलकर सामने आ रही है कि सितंबर के बाद अगले किसी भी नवंबर महीने में आपको किसी भी सप्ताह में रिजल्ट आ सकता है। और बिहार में आएगी नौकरियों की बहार, स्वास्थ्य विभाग में जल्द होगी छियालीस हजार नई भर्तियां। बिहार के स्वास्थ्य विभाग में बहुत जल्द होगी छियालीस हजार नई बहाली। इसके साथ ही एक हजार अतिरिक्त नए टीकाकरण केंद्र भी शीघ्र खोलेंगे। यह बातें जो है राज्य के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने बताया है। हम आपको बता दें कि बिहार में वेलनेस केंद्र पर मिलेगी बारह प्रकार के प्राथमिक स्वास्थ्य सुविधाएं। और इसे लेकर बिहार स्वास्थ्य विभाग के मंत्री जो मंगल पांडे ने कहा कि स्वास्थ्य विभाग में बहुत जल्द छियालीस हजार नई नियुक्तियां होंगी। इसमें बारह हजार नर्स की बहाली होगी। इसका मकसद टीकाकरण का पंचानवे प्रतिशत आच्छादन सुनिश्चित करना है। इसके लिए राज्य के विभिन्न प्रखंडों में जल्द ही एक हजार अतिरिक्त टीकाकरण कॉर्नर खोले जाने की योजना है। मंत्री मंगल पांडे ने यह बातें प्रत्येक प्रखंडों के चिन्हित हेल्थ एंड वेलनेस सेंटरों पर बने एक हजार नए टीकाकरण कॉर्नर उद्घाटन करने के बाद कही है। इसका आयोजन पटना स्थित फुलवारी शरीफ के कुरकुरी प्रखंड हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर से वर्चुअल माध्यम से किया गया है। और रेप हत्या के आरोप में प्रदर्शन, पुलिस ने किया लाठीचार्ज। समस्तीपुर से यह खबर निकलकर सामने आ रही है। समस्तीपुर में एक महिला समेत छह को हिरासत में है। तीन दिन पहले नाबालिग की मिली थी लाश। समस्तीपुर में गुरुवार को नाबालिग लड़की से रेप और हत्या के विरोध में प्रदर्शन कर रहे लोगों पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया है। इसमें छह लोग घायल हुए, वहीं एक महिला समेत छह लोगों को हिरासत में लिया गया है। दरअसल तीन दिन पहले शोभन गांव के में नाबालिग की लाश मिली थी। गांव के लोगों को नामजद अभियुक्त बनाया गया था और इस रेप केस को लेकर और हत्या को लेकर लोग प्रदर्शन कर रहे थे। अगर मौसम के मिजाज की हाल की बात करें तो उफान पर गंगा, पांच जिलों में 550 स्कूल बंद, बेगूसराय में दो लाख की आबादी प्रभावित, पटना में बाढ़ में लोगों का पलायन। बिहार में तय समय पर मानसून की वापसी होगी। इक्कीस सितंबर से धीरे धीरे मानसून की विदाई शुरू हो जाएगी और मौसम विभाग के अनुसार अगले चार दिनों तक प्रदेश में बारिश होने की संभावना नहीं है। वहीं आईपीएस शिवदीप लांडे का इस्तीफा, कहा बिहार में ही रहूंगा, यही मेरी कर्मभूमि है। 2015 में दुपट्टा ओढ़कर यूपी पुलिस इंस्पेक्टर को घूस लेते पकड़ा था। बिहार कैडर के आईपीएस शिव शिवदीप लांडे ने पद से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने इसकी घोषणा सोशल मीडिया पर की है। दो हफ्ते पहले उन्हें तिरहुत रेंज से हटाकर पूर्णिया आईजी बनाया गया था। आईजी बनाए जाने के दो हफ्ते बाद उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अब बिहार में दबंगों ने दलितों के अस्सी घर जलाए, गांव वालों ने कहा कई राउंड फायरिंग की, इलाके में तनाव, पांच थानों की पुलिस तैनात की गई है। अब इसे जिसे लेकर अब राजनीति भी शुरू हो गई है। वहीं जीतन राम मांझी ने आरोप लगाया है कि दलितों को घर जलाने वाले जो सारे अपराधी हैं वो राजद के समर्थक हैं। इस पर Tejasvi Yadav और लालू यादव ने जीतन राम मांझी पर कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त किया है। और वहीं जीविका दीदियों ने किया मुफल मुफस्सिल थाना का घेराव। बक्सर में मांगों को लेकर सीएलएफ तालाबंदी को तोड़ने से नाराज दस सूत्री मांग को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। बक्सर जिला स्थित मुफस्सिल थाना का गुरुवार की दोपहर अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रही जीविका दीदियों द्वारा घेराव किया गया। अपनी मांगों को लेकर जीविका सेंटरों पर किए गए तालाबंदी को तोड़ने से नाराज थी। और बिहार में मिशन टोटल सेग्रीगेशन की शुरुआत, हर घर से अलग अलग लिया जाएगा गीला सूखा कचरा। सम्राट बोले 2025 तक मेट्रो की शुरुआत होनी चाहिए। बिहार में मिशन टोटल सेग्रीगेशन की शुरुआत हो गई है। राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने इसकी शुरुआत की है। इस मौके पर उन्होंने कहा कि आज संकल्प लेने का दिन है। संकल्प सिर्फ बोलने के लिए नहीं बल्कि काम करने के लिए लिया जाता है। लेकिन हम आपको बता दें कि हर पंचायत में जो डब्ल्यूपीएस बनाया गया है, सफाई कर्मियों की नियुक्ति की गई है, लेकिन गांवों में कचरा उसी तरह से बहाल है, क्योंकि कचरा का उठाव नहीं हो रहा है। इसके पीछे कारण यह बताया जा रहा है कि कर्मियों को तो बहाल कर दिया गया है, लेकिन उन्हें मानदेय कहां से दिया जाए, इसकी व्यवस्था नहीं की गई है। कई प्रखंडों में कर्मियों, सफाई कर्मियों का मानदेय छह से चार महीने तक बकाया है, जिससे सफाई कर्मी नाराज होकर कचरे का उठाव नहीं कर रहे हैं। वहीं औरंगाबाद से दो खबर आ रही है। औरंगाबाद सदर अस्पताल में इक्यासी लोग डेंगू के पॉजिटिव, एलिजा मशीन से किया गया टेस्ट, प्रबंधक बोले सभी का हो रहा है इलाज। वहीं औरंगाबाद से दूसरी खबर आ रही है कि Smart Meter के विरोध में आज तीसरे दिन भी हसपुरा प्रखंड मुख्यालय पर महावल बीघा के ग्रामीणों ने प्रदर्शन किया, Smart Meter हाथों में लेकर फिर से ब्लॉक का घेराव किया और प्रदर्शन कर रहे महिला और पुरुष ग्रामीणों का आरोप है कि Smart Meter लगाने के दरमियान उनके साथ अभद्र व्यवहार किया गया है। वे किसी भी कीमत पर अपने घरों में Smart Meter नहीं लगवाना चाहते हैं। वहीं आईएएस संजीव हंस ने हवाला के जरिए दिए दो करोड़ चौवालीस लाख रुपए, गैंग रेप पीड़िता को नब्बे लाख का फ्लैट दिया, चुप रहने के लिए हर महीने दो लाख रुपए दिए जाते हैं। राजद के पूर्व विधायक गुलाब यादव समेत तेरह पर एसवीयू ने भ्रष्टाचार से आय के से अधिक संपत्ति अर्जित करने का केस दर्ज कर लिया है। एसवीयू सोशल निगरानी यूनिट ने चौदह सितंबर को केस दर्ज कर दिया है। दर्ज केस में आरोप है कि महिला वकील को हवाला के जरिए संजीव हंस ने पैसे दिया था। और जहां पर अगर बात करें तो अमित शाह बोले पाकिस्तान और कांग्रेस का एजेंडा एक, राहुल भारत विरोधी ताकतों के साथ, पी पाक रक्षा मंत्री बोले तीन सौ सत्तर की बहाली चाहते हैं। और वहीं बिहार के सभी सरकारी स्कूलों की जारी होगी रैंकिंग, शिक्षकों पर सीधा पड़ेगा प्रभाव, अगर कम नंबर आया तो कार्रवाई होगी। बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षा गुणवत्ता के में सुधार को लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव एस सिद्धार्थ ने बड़ी पहल की है। राज्य के सभी सरकारी स्कूलों की रैंकिंग जारी करने का निर्णय लिया गया है। इससे शिक्षकों को ही पता चलेगा कि उनके यहाँ पढ़ाई का गुणवत्ता कैसी है। यह रैंकिंग वर्ष में दो बार होगी। और वहीं अगर हम बात करें पंचायती राज विभाग से, तो पंचायती राज विभाग अभी सुस्त पड़ा हुआ है, कुंभकर्णी निद्रा में है। पंचायती राज विभाग से एक अपडेट आता है कि इस पे जल्द ही मंत्रिमंडल की बैठक होगी, उसके बाद पंचायती राज विभाग सो जाता है। इधर पंचायतों में के खजाने खाली हैं, वार्ड सदस्य खाली बैठे हुए हैं, पंचायत समिति सदस्य खाली बैठे हुए हैं और दूसरी तरफ जनता यह उम्मीद लगाए बैठी है कि पंचायतों में पैसा आएगा तो उनकी समस्या का समाधान होगा, गांवों में विकास होगा। नल जल योजना का हाल आप जान ही रहे हैं, लेकिन योजनाएं एक से एक बनाई जा रही है। तो दोस्तों, यह थी वो तमाम खबरें जिसे आपको जानना जरूरी था। इसी तरह से खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।